आप सभी विश्व प्रसिद्ध Tesla car के बारे में जानते ही हैं, जो अपनी उन्नत तकनीक के लिए जानी जाती है। लेकिन 5 नवंबर 2022 को चीन के Guangdong प्रांत में एक बहुत ही अजीब घटना घटी। एक व्यक्ति सफ़ेद रंग की Model Y Tesla चला रहा था और अपने परिवार के स्वामित्व वाली दुकान पर वाहन को रोकने जा रहा था। हालाँकि ब्रेक फेल हो गया और फिर कार सड़कों पर दौड़ती हुई दिखाई दे रही थी। हादसे में एक स्कूली छात्रा समेत दो लोगों की मौत हो गई, जबकि तीन अन्य घायल हो गए। कार तेज़ी से एक साइकिल के आगे से निकली, साइकिल चालक गिर गया लेकिन सुरक्षित था। कार के रास्ते में दो मोटरसाइकिल सवार भी आ गए। यह अंत में दुर्घटनाग्रस्त होने के बाद रुकी। यह घटना वायरल हो गई। पुलिस घटनास्थल पर जाँच के लिए पहुँची। पुलिस ने केवल ड्राइवर Zhan का उपनाम जारी किया और उसकी उम्र 55 वर्ष है। वह जीवित है। ड्राइवर के परिवार ने ब्रेक फेल होने के लिए Tesla को जिम्मेदार ठहराया। Tesla ने कहा कि कंपनी इस घटना के लिए जिम्मेदार नहीं हो सकती है। अगर ड्राइवर ने सच में ब्रेक लगाया होता तो कार की ब्रेक लाइट जल जाती। क्योंकि बत्ती नहीं जल रही थी, इसका अर्थ यह है कि चालक ने जानबूझकर गति तेज की थी। पुलिस ने सच्चाई की पहचान करने के लिए तीसरे पक्ष की मूल्यांकन एजेंसी को बुलाया है। Tesla जाँच से जुड़े किसी भी सवाल का जवाब देने के लिए तैयार हो गई है। कंपनी को बहुत खराब प्रतिक्रिया मिल रही है। एक साल पहले कार का ब्रेक फेल होने से एक लड़की का Accident हो गया था। उसने Tesla से शिकायत की थी, लेकिन कोई जवाब नहीं आया। उसने कार की छत पर चढ़कर Tesla का विरोध किया था। वीडियो वायरल हो गया था। इससे Tesla के लिए भारी विवाद खड़ा हो गया। Tesla ने कहा कि कंपनी की गलती नहीं थी, लेकिन उसने जानबूझकर कार की गति बढ़ा दी थी। ऐसा अनुभव करने वाले लोगों ने कहा कि कंपनी कभी भी शिकायतों का जवाब नहीं देती है। कंपनी ने जवाब देने के लिए माफ़ी मांगी और शिकायतों का जवाब देने का वादा किया।